नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 100 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे मध्यकालीन भारत से संबंधित। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में हमने 100 सबसे बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है जो कि मध्यकालीन भारत के इतिहास पर आधारित हैं। इससे पहले हमने दो वीडियो अपलोड किया हुआ है जो कि 100 बेहतरीन प्रश्नों पर हमारे आधारित थे। पहला वीडियो हमने अपलोड किया था इंडियन Poltiy का, उसके बाद दूसरा वीडियो हमने अपलोड किया था प्राचीन भारत के इतिहास का। ये दो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उन दोनों वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा जो कि हमारे 100 बेहतरीन प्रश्नों पर आधारित हैं। तो पहला वीडियो हमने क्या अपलोड किया था, प्राचीन भारत के इतिहास का 100 सबसे बेहतरीन प्रश्नों पर आधारित है ये हमारा। उसके बाद हमने दूसरा वीडियो अपलोड किया था जो हमारी भारतीय राज्य व्यवस्था है, यानी हमारा जो इंडियन Poltiy है उस पर आधारित 100 बेहतरीन प्रश्नों को हमने अपलोड कर दिया है। तो इन दो वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। आज के इस तीसरे सेशन में हम 100 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित। दोस्तों, ये जो हमारा 100 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है, ये एक दिवसीय जितने भी एग्जाम्स होते हैं, जैसे आपका SSC का एग्जाम हो गया, उसके बाद रेलवे का एग्जाम हो गया, उसके बाद पुलिस का एग्जाम, उसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी, उसके बाद लेखपाल के अलावा स्टेट पीसीएस के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन सभी एक दिवसीय एग्जाम के लिए यह हमारा जो 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो हुमायूं नामा की रचना की गई थी गुलबदन बेगम के द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी। तो आप याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि जो हुमायूं नामा है इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद अगला हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दीन ए इलाही की स्थापना कब की गई थी? तो दीन ए इलाही की जो स्थापना है यह की गई थी 1582 ईस्वी में। तो आप याद रखिएगा 1582 ईस्वी में दीन ए इलाही की स्थापना की गई थी तथा इसकी स्थापना किसने की थी? तो अकबर ने। तो आप याद रखिएगा अकबर के द्वारा, जो मुगल सम्राट अकबर था उसी के द्वारा दीन ए इलाही की स्थापना की गई थी 1582 ईस्वी में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, गुलाम वंश की स्थापना कब और किसने की थी? Most important. तो गुलाम वंश की जो स्थापना है यह 1206 ईस्वी में की गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा लाहौर में। तो आप याद रखिएगा 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा गुलाम वंश की स्थापना की गई थी तथा यह जब इसने जब गुलाम वंश की स्थापना की तब इसने अपने राजधानी लाहौर बनाई थी। तो आप याद रखिएगा जब कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की तब इसने अपनी राजधानी लाहौर बनाई थी, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो कुतुबुद्दीन ऐबक था इसका कार्यकाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो जो कुतुबुद्दीन ऐबक था इसने 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की तो स्थापना कर दी, परंतु ये चार साल तक ही शासन कर पाया। 1206 से लेके 1210 ईस्वी तक इसका शासन चला था। तथा 1210 में चौगान यानी कि पोलो खेलते समय इसकी मृत्यु हो गई थी घोड़े से गिरकर, तो इसे आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा इसी के द्वारा जो delhi का कुतुब मीनार है उसकी नींव भी रखी गई थी। आप याद रखिएगा, delhi के कुतुब मीनार की नींव भी इसी के द्वारा रखी गई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला हमारा प्रश्न है, टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करने वाला सुल्तान कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करने वाला सुल्तान था नासिरुद्दीन महमूद। तो आप याद रखिएगा, नासिरुद्दीन महमूद जो कि बलबन का दामाद था। आप याद रखिएगा, यह बलबन का दामाद था। किसका दामाद था? तो बलबन का दामाद था नासिरुद्दीन महमूद, जो अपना गुजारा करता था टोपी सीकर। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह गुलाम वंश का एक शासक था। आप याद रखिएगा, नासिरुद्दीन महमूद भी एक गुलाम वंश का शासक था। तथा इसका शासनकाल कब से कब तक था? तो 1246 से लेके 1265 ईस्वी। तो आप याद रखिएगा, 1246 से लेके 1265 ईस्वी के मध्य इसका शासन काल रहा था। तथा यह बलबन का दामाद था, इसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, विजयनगर की राजधानी क्या थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो जो दक्षिण भारत का एक विशाल साम्राज्य था विजयनगर साम्राज्य, इसकी राजधानी थी हम्पी। तो आप याद रखिएगा, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी। तो आप इसे याद रखिएगा, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी क्या थी? तो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी। तथा इस विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है यह की गई थी 1336 ईस्वी में। डेट आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है हरिहर व बुक्का के द्वारा मिलकर की गई। किसके द्वारा? हरिहर, हरिहर और आप याद देखिएगा, हरिहर और बुक्का ने मिलकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी 1336 ईस्वी में। आप याद रखिएगा। तथा विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी। तथा एक क्वेश्चन जो है एग्जाम में बार बार रिपीट हुआ है विजयनगर साम्राज्य से रिलेटेड कि विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा क्या थी? तो विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा थी पेगोडा। आप याद रखिएगा, विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा थी पेगोडा। ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है। अगला हमारा प्रश्न है, चैतन्य स्वामी का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था?
तो चैतन्य स्वामी का जन्म हुआ था नदिया बंगाल में चौदह सौ छियासी ईस्वी में। तो आप याद रखिएगा, चैतन्य स्वामी का जन्म हुआ था बंगाल के नदिया में, कब हुआ था? तो चौदह सौ छियासी ईस्वी में। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, लौह एवं रक्त की नीति का पालन किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो लौह एवं रक्त की नीति का पालन किसने किया था? तो बलबन ने। तो आप याद देखिएगा, गुलाम वंश का शासक था बलबन, इसके द्वारा लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया गया था तथा इसका जो शासन काल था वो था बारह सौ छाछठ से बारह सौ छियासी के मध्य। आप याद देखिएगा, बारह सौ छाछठ से बारह सौ छियासी ईस्वी के मध्य यह गुलाम वंश का शासक था तथा इसके द्वारा लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया गया था। इसके साथ ही यह इल्तुतमिश का तुर्की दास था। आप याद देखिएगा, जो बलबन था यह इल्तुतमिश का तुर्की दास था। कौन सा दास था? तो यह इल्तुतमिश का तुर्की दास था तथा इसके द्वारा नौरोज उत्सव का शुभारंभ भी किया गया था। नौरोज उत्सव, आप याद देखिएगा, बलबन ने ही नौरोज उत्सव को प्रारंभ किया था तथा इसने दरबार में, अपने दरबार में सिजदा एवं पाबोस, आप याद देखिएगा, इसने अपने दरबार में, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि किसने अपने दरबार में सिजदा एवं पाबोस को लागू किया था। इसका मतलब क्या होता है सिजदा एवं पाबोस का? तो यह एक ईरानी पद्धति थी सिजदा एवं पाबोद, जिसको हम कहते हैं कदम चूमना। आप याद देखिएगा, कदम चूमना इसका मतलब होता है, सिजदा एवं पाबोस का मतलब होता है कदम चूमना। तो इसको अपने दरबार में किसने लागू किया था? तो बलबन ने। तथा यह जो सिजदा एवं पाबोस मतलब है, यह एक ईरानी पद्धति है जिसको अपने दरबार में बलबन ने लागू किया था। तो आप इसे याद रखिएगा, यह कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तथा बलबन के द्वारा नवरोज उत्सव का भी शुभारंभ किया गया था। तथा यह जो बलबन था यह गुलाम वंश का शासक था। इसका कार्यकाल था बारह सौ छाछठ ईस्वी से लेकर बारह सौ छियासी ईस्वी के मध्य तथा बलबन इल्तुतमिश का तुर्की दास था। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला हमारा प्रश्न है, हुमायूं की मृत्यु कब और किस प्रकार से हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो हुमायूं की मृत्यु कब और किस प्रकार से हुई थी? तो एक जनवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, आप याद देखिएगा, एक जनवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। तो आप याद देखिएगा, एक जनवरी पंद्रह सौ छप्पन को पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई थी तथा आप इसे याद रखिएगा। तथा हुमायूं जो था यह मुगल सम्राट था तथा इसका जो टाइम पीरियड था वो दो भागों में बटा हुआ था। पहली बार इसने delhi पर शासन किया था 1530 से लेके 1540 ईस्वी के मध्य तथा इसके बाद जो टाइम पीरियड का गैप हुआ इस कारण हुआ कि जो शेर शाह सूरी था उसने कुछ समय के लिए हुमायूं का शासन अपने हाथ में लेते हैं। हुमायूं को पराजित कर दिया था शेर शाह सूरी ने, जिसके कारण जो हुमायूं था वह भागकर कहीं और उसने शरण ले ली थी। तो इसके बाद वह दोबारा delhi पर शासन करने बैठता है 1555 ईस्वी से 1556 ईस्वी के मध्य। तो आप याद रखिएगा इसने दो बार मतलब दो बार दो टाइम पीरियड में शासन किया था। पहला इसका टाइम पीरियड था 1530 से 1540 के मध्य और दूसरा था इसका 1555 से 1556 के मध्य। तथा ये जो टाइम का गैप है इस गैप में delhi पर मतलब जो शासक कर रहा था वो कर रहा था शेर शाह सूरी। तो आप याद देखिएगा शेर शाह सूरी ने ही हुमायूं को पराजित किया था, जिसके कारण हुमायूं अपनी जान बचाने के लिए कहीं छिप गया था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा है कुतुब मीनार का निर्माण किसकी याद में करवाया गया था? तो कुतुब मीनार का जो निर्माण है यह ख्वाजा बख्तियार काकी की याद में करवाया गया था। आप याद रखिएगा ख्वाजा बख्तियार काकी की याद में delhi में कुतुब मीनार का निर्माण करवाया गया था। इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ख्वाजा बख्तियार काकी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर को फांसी की सजा किसने दी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो सिखों के जो नौवें गुरु थे इनका क्या नाम था? औरंगजेब। आप याद रखिएगा सिखों के जो नौवें गुरु थे औरंगजेब, इनको फांसी की सजा किसने दी थी? तो 1675 ईस्वी में औरंगजेब ने। तो आप याद रखिएगा सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर को फांसी की सजा दी थी औरंगजेब ने 1675 ईस्वी में। तो आप इसे याद रखिएगा क्यों दी थी? तो क्यों दी थी? तो इस्लाम न कबूल करने के कारण। तो आप याद रखिएगा इस्लाम न कबूल करने के कारण सिखों के नवे गुरु तेग बहादुर को फांसी की सजा दे थी दे दी थी औरंगजेब ने 1675 ईस्वी में। तो आप याद रखिएगा। अगला हमारा है शिवाजी की मृत्यु कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो शिवाजी की मृत्यु हुई थी 1680 ईस्वी में। तो आप याद देखिएगा 1680 ईस्वी में शिवाजी की मृत्यु हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं अगर हम शिवाजी के जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ था 1627 ईस्वी में। कब? तो 1627 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था शिवनेर जुन्नार में। कहाँ? तो शिवनेर नामक जगह है जुन्नार में। कहाँ पे? तो शिवनेर नामक जगह है जुन्नार में, यहीं पे शिवाजी का जन्म हुआ था 1627 ईस्वी में। इनके पिताजी का नाम था शाहजी। क्या नाम था? इनके पिताजी का नाम था शाहजी तथा इनकी माता का नाम था जीजाबाई। आप याद देखिएगा इनके पिताजी का नाम था शाहजी और इनकी माताजी का नाम था जीजाबाई तथा शिवाजी के गुरु का नाम था रामदास तथा इनकी मृत्यु हुई थी शिवाजी की 1680 ईस्वी में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, वर्ष 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी हरिहर और बुक्का के द्वारा। तो आप यहाँ देखिएगा, हरिहर और बुक्का ने मिलकर 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी तथा विजयनगर साम्राज्य की राजधानी क्या थी? तो हम्पी। क्या थी? तो हम्पी जो थी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। अगला हमारा प्रश्न है, अकबर के दरबार का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो अकबर के दरबार का एक प्रसिद्ध चित्रकार था अब्दुल समद। ये नाम आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। अब्दुल समद जो था अकबर के दरबार में एक प्रसिद्ध चित्रकार था तथा अब्दुल समद को अकबर ने सीरी कलम की उपाधि भी दी थी। तो आप याद देखिएगा, अब्दुल अब्दुल समद को अकबर ने सीरी कलम की उपाधि भी दी थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हजारा एवं विट्ठल स्वामी का स्वामी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का जो निर्माण है यह करवाया गया था कृष्णदेव राय के द्वारा। तो आप याद देखिएगा, कृष्णदेव राय के द्वारा हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कराया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो कृष्णदेव राय था यह विजयनगर साम्राज्य का एक शासक था। आप याद देखिएगा, विजयनगर साम्राज्य का एक शासक था कृष्णदेव राय। इसी के द्वारा हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया गया था तथा इसने शासन किया था 1509 ईस्वी से लेके 1529 ईस्वी के मध्य। आप याद देखिएगा, 1509 ईस्वी से लेके 1529 ईस्वी के मध्य कृष्णदेव राय ने शासन किया था विजयनगर साम्राज्य पे। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा इस कृष्णदेव राय की राय के दरबार में ही अष्ट दिग्गज, आप याद देखिएगा, कृष्णदेव राय के दरबार में ही अष्ट दिग्गज रहते थे। यह अष्ट दिग्गज कौन थे? तो प्रसिद्ध आठ तेलुगु विद्वान थे। कौन थे ये अष्ट दिग्गज? तो ये प्रसिद्ध आठ तेलुगु विद्वान थे जो कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे उस समय। तो आप इसे याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है। अगला हमारा है, जिंदा पीर किसे कहा जाता है? तो जिंदा पीर किसे कहा जाता था? तो औरंगजेब को, मुगल शासक औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। तो आप याद देखिएगा, मुगल शासक औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। तथा इसने शासन कब किया था? तो सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी से लेके सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी से लेके सत्रह सौ सात ईस्वी के मध्य औरंगजेब ने शासन किया था तथा इसको जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। इसके साथ ही यह जो औरंगजेब है औरंगजेब ने सिखों के नौवें गुरु जिनका नाम था गुरु तेग बहादुर, आप याद रखिएगा औरंगजेब ने ही सिखों के नौवें गुरु जिनका नाम था गुरु तेग बहादुर, उनकी हत्या करवा दी थी। तथा इसके साथ ही औरंगजेब ने बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में बनवाया था। तो आप याद देखिएगा औरंगजेब के द्वारा ही बीबी का मकबरा, आप याद देखिएगा औरंगजेब के द्वारा ही बीबी का मकबरा बनवाया गया है। कहाँ पे? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में। तो आप याद देखिएगा ये भी कई बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है कि जो बीबी का मकबरा है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो औरंगजेब ने बीबी के मकबरे का निर्माण करवाया था औरंगाबाद महाराष्ट्र में। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ ही जो औरंगजेब था इसकी मृत्यु हो गई थी 1707 ईस्वी में। कब हुई थी? तो 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ जो औरंगजेब था यह वीणा बहुत अच्छा बजाता था। आप याद देखिएगा वीणा बजाने में उस्ताद था औरंगजेब। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट प्रश्न जो लगातार एग्जाम में पूछा गया है, औरंगजेब के शासन काल में ही जो हिंदू मनसबदार थे, आप याद देखिएगा जो औरंग हिंदू के शासन मतलब औरंगजेब के शासन काल में ही हिंदू मनसबदारों, आप याद देखिएगा हिंदू मनसबदारों की संख्या जो थी सर्वाधिक थी औरंगजेब के शासन काल में। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है इस प्रश्न से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, delhi सल्तनत में इक्ते इक्तेदारी प्रथा चलाने वाला प्रथम शासक कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो delhi सल्तनत में इक्तेदारी प्रथा किसने प्रारंभ की थी? तो इल्तुतमिश ने। तो आप याद देखिएगा इल्तुतमिश ने delhi सल्तनत में इक्तेदारी प्रथा शुरू की थी। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है। तथा इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। तो आप याद रखिएगा इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। तथा इस इसने गुलाम वंश, यह गुलाम वंश का शासक कब बना था? तो यह पंद्रह सौ सॉरी बारह सौ दस, जब इल्तु जब कुतुबुद्दीन ऐबक की बारह दस बारह सौ दस में मृत्यु हो गई थी उसके बाद यह गुलाम वंश का शासक बना था। तथा इसने शासन किया था 1210 ईस्वी से लेके 1236 ईस्वी के मध्य। तो आप याद देखिएगा 1210 ईस्वी से लेके 1236 ईस्वी के मध्य यह गुलाम वंश का शासक था। तथा इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। तथा जब यह गुलाम वंश का शासक बना तब इसने अपनी राजधानी लाहौर से delhi लाई थी। तो आप याद देखिएगा लाहौर से delhi अपनी राजधानी बदल दी थी जब इल्तुतमिश गुलाम वंश का शासक बना था। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, शिवाजी के मंत्रिमंडल में सबसे अधिक महत्वपूर्ण पद कौन सा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो शिवाजी के, शिवाजी का जो मंत्रिमंडल था उसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण पद माना जाता था पेशवा का। तो आप इसे याद रखिएगा, पेशवा का जो पद था वह उस समय सर्वाधिक महत्वपूर्ण था शिवाजी के मंत्रिमंडल में। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो मुगल सम्राट अकबर का राज्याभिषेक हुआ था चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को पंजाब के कलनौर में। तो आप याद देखिएगा, पंजाब के कलनौर में चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को अकबर का राज्याभिषेक किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, सैयद वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? Most important. तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं कि सैयद वंश की स्थापना किसने की थी। तो सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खां। सैयद वंश का शासक शासन कब से कब चला था? तो चौदह सौ चौवन सॉरी चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन के मध्य सैयद वंश का शासन था तथा इसकी स्थापना खिज्र खान के द्वारा की गई थी तथा सैयद वंश का अंतिम सुल्तान था अलाउद्दीन आलम शाह। तो आप याद देखिएगा, अलाउद्दीन आलम शाह जो था यह सैयद वंश का अंतिम सुल्तान था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, जामा मस्जिद जौनपुर का निर्माण किसने व कब कराया? तो आपको बताना है जौनपुर स्थित जो जामा मस्जिद है इसका निर्माण कब व किसने करवाया था? तो 1470 ईस्वी में हुसैन शाह सरकी ने। किसने? तो 1470 ईस्वी में हुसैन शाह सरकी के द्वारा जौनपुर स्थित जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। वहीं अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया होता कि जामा मस्जिद जो delhi है उसका निर्माण किसने करवाया था, तो मुगल बादशाह शाहजहां ने। तो आपको दोनों याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। जो मुगल बादशाह शाहजहां था इसके द्वारा delhi स्थित जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। वहीं जौनपुर स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो 1470 ईस्वी में हुसैन शाह सरकी ने। तो आपको दोनों याद रखना है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, लाल किले की जो मोती मस्जिद है इसका निर्माण किसने करवाया? तो लाल किले की जो मोती मस्जिद है इसका निर्माण करवाया था औरंगजेब ने। किसने? तो लाल किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था औरंगजेब के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। वही अगर आपसे पूछ लिया होता कि आगरा की जो मोती मस्जिद है इसका निर्माण किसने करवाया था, तो आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था शाहजहां के द्वारा। तो आप याद रखिएगा, आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था शाहजहां के द्वारा। वहीं लाल किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था औरंगजेब के द्वारा। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि लाल किले, delhi का जो लाल किला है उसका निर्माण किसने करवाया था, तो delhi के लाल किले का निर्माण भी शाहजहां ने करवाया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यहाँ से कई प्रश्न बन सकते हैं। वहीं शाहजहां के द्वारा delhi स्थित जो जामा मस्जिद है उसका निर्माण भी करवाया गया था, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो रजिया सुल्तान जो थी यह गुलाम वंश की शासिका थी, आपको पता होगा गुलाम वंश की शासिका थी रजिया सुल्तान। इसने गुलाम वंश पर शासन किया था 1236 से 1240 के मध्य तथा यह किसकी पुत्री थी? तो इल्तुतमिश की पुत्री थी। आप याद रखिएगा इल्तुतमिश की पुत्री थी रजिया सुल्तान तथा इसने शासन कब से कब किया था? तो 1236 से 1240 ईस्वी के मध्य। अगला हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तेनालीराम किस सम्राट के दरबारी थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो तेनालीराम जो थे ये कृष्णदेव राय के दरबारी थे। तो आप याद देखिएगा कृष्णदेव राय के दरबारी थे तेनालीराम। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, यहाँ पे कुछ यूरोपीय यात्रियों के नाम दिए हुए, जैसे आपको sir Thomas Roe, captain Hawkins, Thomas Coyet और फ्रांसिस्को पालसाट। तो आपको बताना है ये चारों जो यूरोपीय यात्री थे किसके शासनकाल में भारत आए थे। तो ये जो चारों यूरोपीय यात्री थे ये किसके शासनकाल में भारत आए थे? तो जहांगीर के शासनकाल में, मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल में ये चारों यूरोपीय यात्री भारत आए थे। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न हमारा है, मयूर सिंहासन जिसको हम तख्त ए ताउस के नाम से भी जानते हैं, पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? तो प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है कि जो मयूर सिंहासन था जिसको हम तख्त ताउस के नाम से जानते हैं, इस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह जफर द्वितीय। तो आप याद रखिएगा बहादुर शाह जफर जो द्वितीय था यह मयूर सिंहासन यानी तख्त ए ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था। तो आप इसे याद रखिएगा। इसने शासन कब से कब किया था बहादुर शाह जफर द्वितीय ने? तो 1837 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के मध्य तथा इसको सो अठ, इसकी जो मृत्यु है अठारह सौ बासठ ईस्वी में हो गई थी। बहादुर शाह जफर जो कि अंतिम मुगल बादशाह था, इसकी मृत्यु हो गई थी अठारह सौ बासठ ईस्वी में। क्यों, मतलब इसकी मृत्यु किस कारण से हुई थी? तो आपको पता होगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था इसमें विद्रोहियों का साथ देने के कारण, आप याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में विद्रोहियों का साथ देने के कारण अंग्रेजों ने इनको रंगून भेज दिया था। आप याद रखिएगा अंग्रेजों ने इनको रंगून भेज दिया था तथा अठारह सौ बासठ में ही रंगून में बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गई थी। तो आप याद रखिएगा बहादुर शाह जफर जो मुगल सम्राट था इसने शासन किया था अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन के मध्य तथा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में विद्रोहियों का साथ देने के कारण अंग्रेजों ने इनको रंगून भेज दिया था तथा रंगून में ही अठारह सौ बासठ में बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा बहादुर शाह जफर द्वितीय अंतिम मुगल शासक था। इसके साथ ही यह अंतिम मुगल शासक भी था जो मयूर सिंहासन पे बैठा था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो मयूर सिंहासन है तख्ते ताउस, इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, बहादुर शाह प्रथम का दूसरा नाम क्या था? तो बहादुर शाह प्रथम को हम मुअज्जम के नाम से भी जानते हैं, आप याद देखिएगा। बहादुर शाह जफर को मुअज्जम भी कहा जाता है। तथा आपको बताना है कि इसका दूसरा नाम क्या था, तो इसका दूसरा नाम था शाह बेखबर। तो आप याद देखिएगा, बहादुर शाह जफर यह मुगल शासक था जिसने शासन किया था 1707 से 1712 ईस्वी के मध्य, तथा इसको शाह बेखबर के नाम से भी जाना जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा यही जो बहादुर शाह प्रथम था, इसने संभाजी के पुत्र शाहू को मुगल कैद से मुक्त कर दिया था। आप याद देखिएगा, 1707 ईस्वी में बहादुर शाह प्रथम ने संभाजी के पुत्र शाहू को मुगल कैद से मुक्त कर दिया था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इसको शाह बेखबर के नाम से भी जानते हैं तथा इसका एक अन्य और नाम था मुअज्जम। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अकबर की शासन प्रणाली को की मुख्य व्यवस्था क्या थी? तो अकबर की जो शासन व्यवस्था थी उसकी जो मुख्य विशेषता थी वह थी मनसबदारी प्रथा। तो आप याद रखिएगा, अकबर की शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता थी मनसबदारी प्रथा। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, शुद्ध अरबी सिक्के चलाने वाला पहला तुर्क सुल्तान कौन था? तो शुद्ध अरबी सिक्के चलाने वाला पहला तुर्क सुल्तान था इल्तुतमिश। तो आप याद देखिएगा, सबसे शुद्ध अरबी सिक्के चलाने वाला जो पहला तुर्क सुल्तान हुआ था वह हुआ था इल्तुतमिश। तो आप इसे याद रखिएगा, इल्तुतमिश के मैंने बार इल्तुतमिश के बारे में मैंने पूरे डिटेल में पिछले स्लाइड में बताया हुआ है, तो आप इसे देख लीजिएगा। इल्तुतमिश को वैसे कहते क्या थे, तो गुलामों का गुलाम। यहाँ पे देखिएगा, इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता था, आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा है खानवा का युद्ध जो कि पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में लड़ा गया था, में किसकी विजय हुई थी? तो जो खानवा का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, राणा सांगा और बाबर के मध्य लड़ा गया था। इसमें बाबर की विजय हुई थी तथा राणा सांगा की हार हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला सुल्तान कौन था? तो गुलाम वंश का जो संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसको उसकी उदारता के कारण लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता था। तो आप इसे याद रखिएगा, गुलाम वंश का जो संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसकी उदारता के कारण उसको लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता था। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुतुबुद्दीन ऐबक। तथा इसने कब से कब शासन किया था? तो 1210 से लेके सॉरी 1206 से लेके 1210 ईस्वी के मध्य इसने शासन किया था तथा यह शासन किया था। आप इसे याद रखिएगा, गुलाम वंश की स्थापना इसी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न हमारा है, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो मुगल वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? बाबर के द्वारा। तथा बाबर का शासनकाल क्या था? तो पंद्रह सौ छप्पन से पंद्रह सौ तीस के मध्य। आप याद देखिएगा, मुगल वंश की स्थापना की गई थी बाबर के द्वारा तथा बाबर का टाइम पीरियड क्या था? तो पंद्रह सौ छप्पन से पंद्रह सौ तीस ईस्वी के मध्य। अगला हमारा इंपॉर्टेंट है तुगलक वंश, जिसका टाइम पीरियड था तेरह सौ बीस से लेके चौदह सौ बारह ईस्वी के मध्य। इसका अंतिम सुल्तान कौन था? तो तुगलक वंश का अंतिम सुल्तान हुआ था नसीरुद्दीन महमूद। तो आप देखिएगा, नसीरुद्दीन महमूद जो था यह तुगलक वंश का अंतिम सुल्तान हुआ था। तथा तुगलक वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा। किसके द्वारा? तो गयासुद्दीन गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा तुगलक वंश की स्थापना की गई थी। तथा तुगलक वंश का जो शासन पीरियड था वह था तेरह सौ बीस से चौदह सौ बारह ईस्वी के मध्य। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, संगीत सम्राट तानसेन का जन्म कहाँ पर हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो जो संगीत सम्राट था तानसेन, इसका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो संगीत सम्राट तानसेन का जन्म हुआ था ग्वालियर में। तो आप याद देखिएगा, ग्वालियर में संगीत सम्राट तानसेन का जन्म हुआ था। तो आप इसे याद देखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप इसे याद रखिएगा ग्वालियर में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, delhi सल्तनत की प्रथम महिला शासिका कौन बनी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो delhi सल्तनत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान। तो आप याद देखिएगा, जो रजिया सुल्तान थी यह प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। यह जो रजिया सुल्तान थी यह किसकी बेटी थी? ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो इल्तुतमिश की। किसकी? इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान, जो कि delhi की प्रथम महिला शासिका बनी थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पानीपत का तीसरा युद्ध किस किस के मध्य लड़ा गया था? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। आप याद देखिएगा, पानीपत का जो तीसरा युद्ध लड़ा गया था यह लड़ा गया था अहमद शाह अब्दाली व मराठों के बीच सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। आप याद देखिएगा, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था, जिसमें अहमद शाह अब्दाली की विजय हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, शिवाजी का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था?
तो शिवाजी का जन्म हुआ था 1627 ईस्वी में शिवनेर दुर्ग में जुन्नार के समीप। तो आप याद रखिएगा, शिवनेर दुर्ग में जुन्नार के समीप शिवाजी का जन्म हुआ था 1627 ईस्वी में तथा शिवाजी की मृत्यु हुई थी 1680 ईस्वी में। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा शिवाजी के पिता का नाम था शाहजी, शिवाजी की माता का नाम था जीजाबाई और इनके गुरु का नाम था रामदास। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, तुलु वंश का अंतिम शासक कौन था? तो तुलु वंश का अंतिम शासक था सदाशिव। आप याद रखिएगा, तुलु वंश का अंतिम शासक कौन था? तो सदाशिव जो था यह तुलु वंश का अंतिम शासक था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो तुलु वंश था इसका शासन कहाँ होता था? तो विजयनगर साम्राज्य पे। आप याद देखिएगा, जो विजय दक्षिण भारत का महान साम्राज्य था विजयनगर साम्राज्य, इस पे टोटल चार वंशों ने शासन किया था। उनमें से एक वंश था तुलु वंश तथा तुलु वंश का अंतिम शासक था सदाशिव राय। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इसी तुलु वंश से संबंधित था कृष्णदेव राय भी। तो आप याद रखिएगा, जो तुलु वंश था इसी तुलु वंश से संबंधित था कृष्णदेव राय। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके बारे में मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था कृष्णदेव राय के बारे में। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, अष्ट दिग्गज किस राजा के दरबार में रहते थे? तो यह जो अष्ट दिग्गज थे ये सबसे मतलब आठ तमिल विद्वान थे। आप याद देखिएगा, जो अष्ट दिग्गज थे ये आठ तमिल विद्वान थे तथा ये कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। तो आप इसे याद रखिएगा, कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे अष्ट दिग्गज। तथा ये अष्ट दिग्गज कौन थे? तो आठ तमिल विद्वान थे। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, गुरु नानक का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गुरु नानक का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पे। आप याद रखिएगा, पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पे चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुरु नानक जी का जन्म हुआ था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, घोड़ा दागने एवं सैनिकों की हुलिया रखने की प्रथा किसने शुरू की थी? तो घोड़ा दागने एवं सैनिकों की हुलिया रखने की प्रथा शुरू की गई थी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। आप याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा घोड़ा दागने एवं सैनिकों की हुलिया रखने की प्रथा शुरू की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, राजत्व का नया सिद्धांत किसने दिया था? तो गुलाम वंश का शासन शासक था बलबन, इसी के द्वारा राजत्व का नया सिद्धांत दिया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बलबन के द्वारा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, चित्रकला का स्वर्ण काल किस काल को कहा जाता है?
तो चित्रकला जब सबसे अधिक पनपी थी, चित्रकला का जो सबसे अधिक विकास हुआ था तथा उस चित्रकला को मतलब चित्रकला का जब सबसे अधिक विकास किया गया था तो उसको हम चित्रकला का स्वर्ण काल कहते हैं। तथा जो चित्रकला का स्वर्ण काल का समय था वह था जहांगीर का शासनकाल जब था, उसी टाइम पीरियड को हम चित्रकला का स्वर्ण काल कहते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, चित्रकला का जो स्वर्ण काल का पीरियड था वह था जहांगीर के शासनकाल का समय। तो आप इसे याद रखिएगा, जहांगीर के शासन में चित्रकला सबसे अधिक विकसित हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं अगर आपसे एग्जाम में पूछा होता कि स्थापत्य कला का विकास किसके शासनकाल में हुआ था, तो जो स्थापत्य कला थी आप याद रखिएगा, स्थापत्य स्थापत्य कला का विकास सबसे अधिक किसके काल में हुआ था, तो शाहजहां के शासनकाल में। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, तुगलक नमा युद्ध नीति एवं बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग किस बादशाह ने किया था? तो तुगलकनामा युद्ध नीति एवं बारूद का जो सर्वप्रथम प्रयोग है यह किया गया था बाबर के द्वारा। तो आप याद रखिएगा, बाबर जो कि मुगल साम्राज्य की इसने स्थापना की थी। आप देखिए, बाबर के द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना की गई थी, इसी के द्वारा तुगलकनुमा युद्ध नीति एवं बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, बाबर। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारत में बाबर का अंतिम युद्ध कौन सा था? तो भारत में बाबर का अंतिम युद्ध कौन सा था? तो घाघरा का युद्ध। आप याद देखिएगा, भारत में बाबर का अंतिम युद्ध कौन सा था? तो जो घाघरा का युद्ध था यह भारत में बाबर का अंतिम युद्ध था। आप इसे याद रखिएगा। तथा अफगानों के साथ इसने युद्ध किया था, घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, तानसेन का बचपन का नाम क्या था? तो तानसेन के बचपन का नाम था रामतनु पांडे। आप याद रखिएगा, तानसेन के बचपन का नाम था रामतनु पांडे। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो प्रश्न में पूछा जा रहा है कि जो बहमनी साम्राज्य था इसका संस्थापक कौन था? तो हसन गंगू और अलाउद्दीन बहमन शाह। आप याद देखिएगा, हसन गंगू और अलाउद्दीन बहमन शाह ने मिलकर बहमनी साम्राज्य की स्थापना की थी तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में। आप याद देखिएगा, तथा गुलबर्गा इसकी राजधानी थी। आप याद देखिएगा, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में बहमनी साम्राज्य की स्थापना की गई थी तथा बहमनी साम्राज्य की स्थान मतलब राजधानी थी गुलबर्गा तथा इसकी स्थापना किसने की थी? तो हसन गंगू और अलाउद्दीन बहमन शाह ने। आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, दास प्रथा, जजिया कर और तीर्थ यात्रा को समाप्त करने वाला मतलब सम्राट कौन था? तो दास प्रथा, जजिया कर और तीर्थ यात्रा को समाप्त करने वाला सम्राट था अकबर। आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम क्या था?
तो अलाउद्दीन खिलजी, इसने खिलजी वंश पर शासन किया, मतलब खिलजी वंश का यह शासक कब से कब तक था? तो बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह ईस्वी के मध्य इसने खिलजी वंश का शासन संभाला था तथा इसका मूल नाम था अली एवं गरसास्प। आप याद रखिएगा, अली एवं गरसास्प यहाँ पे होगा, अली एवं गरसास्प इसका मूल नाम था अलाउद्दीन खिलजी का। अगला हमारा है, विजयनगर साम्राज्य के खंडहर किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो विजयनगर साम्राज्य के जो खंडहर हैं ये तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित हैं। आप इसे याद रखिएगा, तुंगभद्रा नदी के तट पर विजयनगर साम्राज्य के खंडहर हैं, आप इसे याद रखिएगा। तथा तुंगभद्रा नदी के तट कहाँ पे? तो कर्नाटक में, आप याद रखिएगा कर्नाटक में। तथा इसकी राजधानी क्या थी विजयनगर साम्राज्य की? हम्पी। आप याद रखिएगा हम्पी जो कि कर्नाटक में है, यहीं इसकी राजधानी थी विजयनगर साम्राज्य की। तथा तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का के द्वारा मिलके विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध गायक कौन थे? तो अकबर के दरबार में प्रसिद्ध गायक कौन थे? तानसेन एवं बैजू बावरा। आप याद देखिएगा, तानसेन एवं बैजू बावरा अकबर के दरबार में प्रसिद्ध गायक थे। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, delhi पर आक्रमण करने वाला पहला पेशवा कौन था? तो delhi पर आक्रमण करने वाला पहला पेशवा था बाजीराव प्रथम। आप याद देखिएगा, बाजीराव प्रथम पहला पेशवा था जिसने delhi पर आक्रमण किया था, आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी? तो कुतुब मीनार की नींव रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। आप याद रखिएगा, कुतुब मीनार की जो नींव है यह रखी गई थी delhi में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। तथा इस कुतुब मीनार को पूरा, इसका निर्माण पूरा किसने करवाया था? तो इल्तुतमिश ने। आप याद रखिएगा, कुतुब मीनार की नींव तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी, परंतु कुतुब मीनार का जो निर्माण है यह पूरा करवाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो कुतुब मीनार है यह delhi में स्थित है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, सवार पद में दो अस्पा एवं सिंह अस्पा की व्यवस्था किसने की थी? तो सवार पद में दो अस्पा एवं सिंह अस्पा की व्यवस्था जो है यह की गई थी जहांगीर के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा है, सोलह सौ उनसठ ईस्वी में बीजापुर के सेना नायक अफजल खां को बहादुरी से किसने मारा था? तो शिवाजी मतलब जो थे इन्होंने सोलह सौ उनहत्तर, सोलह सौ उनसठ ईस्वी यहाँ पे होगा, तो सोलह सौ उनसठ ईस्वी में बीजापुर के सेनानायक अफजल खां को मार दिया था। तो आप इसे याद रखिएगा, अफजल खां को किसने बहादुरी से मारा था? तो शिवाजी ने मारा था सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, गायन एवं शास्त्रीय संगीत तानसेन के गुरु कौन थे?
तो गायन एवं शास्त्रीय संगीत के जो जनक थे तानसेन, उनके गुरु कौन थे? तो बाबा हरिदास। तो आप इसे याद रखिएगा, बाबा हरिदास तानसेन के गुरु थे। तथा तानसेन का मूल नाम क्या था? तो राम तनु पांडे। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, बाबरनामा का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो बाबरनामा का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था अब्दुल रहीम खान खाना के द्वारा। आप याद देखिएगा, अब्दुल रहीम खान खाना ने बाब बाबरनामा का फारसी भाषा में अनुवाद किया था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, सर्वप्रथम शाह की उपाधि किसने धारण की थी? तो सर्वप्रथम शाह की जो उपाधि है यह धारण की गई थी मुबारक खां के द्वारा। आप याद देखिएगा, मुबारक खां ने सर्वप्रथम बार शाह की उपाधि धारण की थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हिंदू मंदिरों को तुड़वाने तुड़वाने का आदेश किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में औरंगजेब ने। सर्वाधिक जो हिंदू मंदिर तोड़े गए थे यह तोड़े गए थे औरंगजेब के शासनकाल में, तथा इसी ने ऑर्डर दिया था हिंदू मंदिरों को तुड़वाने का। तब इसे याद रखिएगा सोलह सौ निन्यानवे में। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी किसने दी थी? तो सिखों के सिखों के जो पांचवें गुरु थे अर्जुन देव, इनको फांसी दी गई थी जहांगीर के द्वारा। तो आप ये देखिए, याद रखिएगा, जहांगीर के द्वारा सिखों के जो पांचवें गुरु थे अर्जुन देव, इनको फांसी दी गई थी। क्यों दी गई थी अब ये आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट है। तो जहांगीर का जो पुत्र था खुसरो, तो खुसरो को की सहायता करने के कारण, खुसरो की सहायता करने के कारण गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने फांसी दे दी थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? तो तुगलक वंश का संस्थापक था गयासुद्दीन तुगलक। आप याद रखिएगा, गयासुद्दीन तुगलक जो था यह तुगलक वंश का संस्थापक था। अगला प्रश्न हमारा है, 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना की गई थी सिकंदर लोदी के द्वारा। आप याद देखिएगा, सिकंदर लोदी के द्वारा 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना कराई गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो शिवाजी को राजा की उपाधि दी थी औरंगजेब ने सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में। आप याद रखिएगा, सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में मुगल सम्राट औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, खिज्र खां का पुत्र कौन था? तो खिज्र खां का पुत्र था मुबारक खां। आप याद रखिएगा, खिज्र खां का जो पुत्र था वह था मुबारक खां तथा खिज्र खां के द्वारा सैयद वंश की स्थापना की गई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, दीन ए इलाही एवं इलाही संवत की स्थापना किस सम्राट ने की थी?
तो दीन ए इलाही और इलाही संवत की जो स्थापना है यह की गई थी अकबर के द्वारा। आप याद देखिएगा, अकबर ने दीन ए इलाही एवं इलाही संवत की स्थापना की थी। तो इसका राइट आंसर क्या है? अकबर। अगला हमारा है, औरंगजेब को कहाँ पर दफनाया गया था? तो औरंगजेब को दफनाया गया था दौलताबाद में तथा औरंगजेब की जो मृत्यु हुई थी 1707 ईस्वी में अहमदनगर के पास हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, इलाही संवत की स्थापना कब की गई थी? तो पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। आप याद देखिएगा, पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इलाही संवत की स्थापना की गई थी अकबर के द्वारा। किसके द्वारा? तो अकबर के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवाई थी? तो इस्लाम स्वीकार न करने के कारण सिखों के जो नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर, इनकी हत्या करवा दी थी औरंगजेब ने। तो आप इसे याद रखिएगा, औरंगजेब इसका राइट आंसर है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, मांडू के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो मांडू के किले का निर्माण करवाया गया था हुसंग शाह के द्वारा। आप याद देखिएगा, हुसंग शाह के द्वारा मांडू के किले का निर्माण करवाया गया था। इसका राइट आंसर हमारा है हुसंग शाह। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अकबर का राज्याभिषेक किसने संपन्न करवाया था? तो अकबर का जो राज्याभिषेक है यह संपन्न करवाया गया था बैरम खां के द्वारा। कहाँ पे? तो कल कलानौर में। आप याद देखिएगा, कलानौर पंजाब में है, यहीं पे अकबर का राज्याभिषेक हुआ था तथा इसका जो राज्याभिषेक है यह संपन्न करवाया गया था बैरम खां के द्वारा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, लखनऊ से पहले अवध की राजधानी क्या थी? तो लखनऊ से पहले अवध की राजधानी थी फैजाबाद। आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब और किसके बीच हुई थी? तो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई हुई थी यह हुई थी 5 नवंबर 1556 ईस्वी में अकबर एवं हेमू के बीच। आप याद देखिएगा, अकबर और हेमू के मध्य पानीपत की जो है दूसरी लड़ाई हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, 1556 ईस्वी में, आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, शिवाजी की माता का क्या नाम था? तो शिवाजी की माता का नाम था जीजाबाई, पिता का नाम था शाहजी तथा इनके गुरु का नाम था रामदास। तो इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा। शिवाजी की मतलब शिवाजी का जन्म हुआ था पंद्रह सौ मतलब सॉरी सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शिवाजी का जन्म हुआ था तथा शिवाजी की मृत्यु हुई थी 1680 ईस्वी में। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, अकबर का वास्तविक नाम क्या था? तो अकबर का वास्तविक नाम था जलालुद्दीन मुहम्मद अकबर। क्या नाम था? तो जलालुद्दीन मुहम्मद अकबर अकबर का वास्तविक नाम था। अगला हमारा प्रश्न है, मुगल वंश का घृणित कायर किसे कहा जाता है? तो मुगल वंश का घृणित कायर किसे कहा जाता है? तो फर्रुखसियर को। किसको? तो फर्रुखसियर को मुगल वंश का घृणित कायर कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर आप याद देखिएगा, फर्रुखसियर। अगला इंपॉर्टेंट है, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था?
तो शमसुद्दीन कैमूर्स। क्या नाम था? शमसुद्दीन कैमूर्स जो था यह गुलाम वंश का अंतिम शासक था। तो आप इसे याद रखिएगा, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो शमसुद्दीन कैमूर्स। अगला हमारा है, ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो ईरान का नेपोलियन कहा जाता है नादिर शाह को। आप याद देखिएगा, नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। तो आप इसे याद देखिएगा, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है कि जो ईरान का नेपोलियन है किसे कहा जाता है? तो नादिर शाह को। अगला प्रश्न हमारा है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने का निमंत्रण यहाँ पे होगा किसने दिया था? तो बाबर को भारत पर आक्रमण करने का जो निमंत्रण है यह दिया गया था किसके द्वारा? तो पंजाब के शासक दौलत खां लोदी के द्वारा। आप याद देखिएगा, पंजाब के शासक दौलत खां लोदी ने बाबर को भारत पर आक्रमण करने का निमंत्रण दिया था। तब इसे याद रखिएगा, यहाँ पे निमंत्रण होगा न कि नियंत्रण होगा। अगला हमारा है, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक कौन माना जाता है? तो मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक माना जाता है बालाजी विश्वनाथ को। आप याद देखिएगा, बालाजी विश्वनाथ को मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक माना जाता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भारत किसके समय में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासन काल में। आप याद देखिएगा, जो तुगलक वंश का शासक था मोहम्मद बिन तुगलक, उसके शासन काल में अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता भारत आया था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, delhi सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? तो delhi सल्तनत की राजकीय भाषा थी फारसी। आप याद देखिएगा, delhi सल्तनत की जो राजकीय भाषा थी वह थी फारसी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार कौन था? तो अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार था तानसेन। आप याद देखिएगा, अकबर के दरबार का जो प्रसिद्ध संगीतकार था वह था तानसेन। तानसेन का मूल नाम था राम तनु पांडे। आप याद देखिएगा, राम तनु पांडे तानसेन का मूल नाम था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, जय सिंह एवं शिवाजी के बीच पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो जय सिंह एवं शिवाजी के मध्य पुरंदर की संधि हुई थी 22 जून 1665 ईस्वी को। आप याद देखिएगा, 22 जून 1665 ईस्वी को जय सिंह और शिवाजी के मध्य पुरंदर की संधि की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, बाबर की मृत्यु कब और कहां पर हुई थी? तो 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हुई थी आगरा के आराम बाग में। आप याद देखिएगा, 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हुई थी आगरा के आराम बाग में। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, पानीपत का प्रथम युद्ध कौन, मतलब पानीपत के प्रथम युद्ध में कौन विजयी रहा?
तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था यह हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य 1526 ईस्वी में। आप यहाँ देखिएगा 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था, जिसमें बाबर की विजय हुई थी। आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, शिवाजी ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? तो रायगढ़ को शिवाजी ने अपनी राजधानी बनाया था पंद्रह सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। आप देखिएगा सोलह सौ छप्पन ईस्वी में रायगढ़ को शिवाजी ने अपनी राजधानी बनाया था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, बाबरनामा की रचना किसने की थी? तो खुद बाबर ने। आप देखिएगा जो स्वयं बाबर था, मतलब स्वयं बाबर ने इसकी रचना की थी बाबरनामा की। आप यहाँ देखिएगा बाबरनामा की जो रचना है बाबर ने की थी। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, अकबर ने इबादत खाने की स्थापना कब की थी? तो अकबर के द्वारा इबादत खाने की स्थापना कब करवाई गई थी? तो 1575 ईस्वी में। आप यहाँ देखिएगा मुगल सम्राट अकबर ने इबादत खाने की स्थापना 1575 ईस्वी में करवाई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, औरंगजेब ने बीबी के मकबरे का निर्माण कब और कहां पर करवाया था? तो औरंगजेब के द्वारा बीबी के मकबरे का निर्माण करवाया गया था 1679 में। कहाँ पे? तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। तो आप इसे याद देखिएगा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में बीबी के मकबरे का निर्माण करवाया गया था औरंगजेब के द्वारा, तथा औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से भी जानते हैं। आप याद देखिएगा जिंदा पीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता था। तथा यह जो मुगल सम्राट औरंगजेब था यह वीणा बहुत अच्छा बजाता था, तथा औरंगजेब के द्वारा जो हिंदू मनसबदार थे उनको सबसे ज़्यादा नियुक्त किया गया था। आप याद देखिएगा औरंगजेब के शासनकाल में ही हिंदू मनसबदारों की नियुक्ति सबसे ज़्यादा हुई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसके काल को बोला जाता है? तो हिंदी साहित्य का जो स्वर्ण काल है यह अकबर के काल को कहा जाता है। तो आप इसे याद देखिएगा अकबर के शासन काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, कश्मीर का अकबर किस बादशाह को कहा जाता है? तो जैन उल आब्दीन को। आप याद देखिएगा जैन उल आब्दीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है, तो इसे याद देखिएगा जैन उल आब्दीन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, महाभारत का जो अनुवाद, महाभारत का अनुवाद रज्मनामा नाम से फारसी में किसने किया था? तो महाभारत का जो अनुवाद है रज्मनामा नाम से फारसी में किया गया था तीन लोगों के द्वारा, बदायूनी, नकीब खां और अब्दुल कादिर के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा, तीनों नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा है, बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था?
तो बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद करवाया गया किया था सी एस बेवरिज ने। किसने? तो सी एस बेवरिज ने बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। अगला प्रश्न हमारा है, बाबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो बाबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो काबुल अफगानिस्तान में। आप याद देखिएगा, काबुल अफगानिस्तान में बाबर का मकबरा स्थित है। आप इसे याद देखिएगा, काबुल। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, बैरम खां की हत्या किस प्रकार से की गई थी? तो बैरम खां की हत्या किस प्रकार से की गई थी? तो मक्का तीर्थ यात्रा के दौरान मुबारक खां के द्वारा। आप याद देखिएगा, मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान मुबारक खां ने बैरम खां की हत्या कर दी थी। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, बाबर की विजय का मुख्य कारण क्या था? तो बाबर की विजय का जो मुख्य कारण माना जाता है वो माना जाता है तोप खाने का प्रयोग। आप याद देखिएगा, तोप खाने का प्रयोग बाबर ने पहली बार किया था भारत में, तथा इसकी विजय का जो मुख्य कारण था वह तोप खाने का निर्माण ही माना जाता, मतलब तोप खाने का प्रयोग ही माना जाता है। अगला हमारा है, अबुल फजल का बड़ा भाई कौन था? तो अबुल फजल का बड़ा भाई था फैजी। आप याद देखिएगा, जो फैजी था यह अबुल फजल का बड़ा भाई था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण कब और किसने करवाया था? तो 1571 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया गया था अकबर के द्वारा। तो आप याद देखिएगा, अकबर ने 1571 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न हमारा है, किसे रंगीला बादशाह कहा जाता था? तो मोहम्मद शाह को। आप याद देखिएगा, जो मोहम्मद शाह था, आप याद देखिएगा, यह जो मोहम्मद शाह था इसको रंगीला बादशाह के नाम से भी जाना जाता है। तो आप याद देखिएगा, मुगल सम्राट मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह के नाम से भी जाना जाता था। अगला प्रश्न हमारा है, सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ था? तो सामूगढ़ का युद्ध लड़ा गया था सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। कब? तो सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में सामूगढ़ का युद्ध लड़ा गया था। अगला प्रश्न हमारा है, सलहर के युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया था? तो सलहर के युद्ध में मुगल सेना को हराया था शिवाजी ने। आप याद देखिएगा, सलहर के युद्ध में मुगल सेना को शिवाजी ने हराया था, तो इसे आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सौ सबसे महत्वपूर्ण मध्यकालीन भारत के प्रश्नों को कवर कर लिया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.